हेलो एवरीवन, स्वागत है आप लोगों का मेरे यूट्यूब चैनल LWD Job में। आर्मी पब्लिक स्कूल नई शिक्षक भर्ती का विज्ञापन जारी कर दिया गया है, जहां trained graduate teachers and primary teachers के साथ में और भी कई पोस्ट हैं, vacancy आई हुई है। जो भी कैंडिडेट अप्लाई करना चाहते हैं तो समय से पहले अप्लाई करिएगा। सैलरी 41,200 जो कि नोटिफिकेशन में मेंशन की गई है। सबसे पहले जो है पोस्ट टीजीटी में सब्जेक्ट देख लेते हैं, कौन-कौन से सब्जेक्ट की vacancy है। यदि आपका सब्जेक्ट है तो अंत तक वीडियो देखिएगा ताकि सारी चीजें क्लियर हो सकें अगर आप अप्लाई करना चाहते हैं। टीजीटी सोशल साइंस में नंबर ऑफ vacancy दो है। टीजीटी मैथमेटिक्स में दो vacancy आई हुई है। टीजीटी इंग्लिश में एक vacancy है। नेक्स्ट टीजीटी हिंदी के लिए दो vacancy है, संस्कृत के लिए एक है, कंप्यूटर के लिए एक vacancy है। ये सभी जो है ट्रेंड ग्रेजुएट टीचर्स की vacancy है, फिजिकल एजुकेशन टीचर्स की vacancy है, काउंसलर की है, म्यूजिक टीचर। उसके बाद जो है प्राइमरी टीचर्स में जो है नंबर ऑफ vacancy तीन है, तीन यहाँ पर vacancy आई हुई है प्राइमरी टीचर्स के लिए ऑल सब्जेक्ट की। बाकी अलग से जो है फिजिकल एजुकेशन टीचर पीआरटी के लिए एक vacancy है, आर्ट एंड क्राफ्ट टीचर की, PRT computer, special educator, nursing assistant and computer lab technician. तो ये काफी vacancy जो कि कहाँ से आई है vacancy, तो vacancy जो है वो एपीएस शिलोंग से ये vacancy आई हुई है। तो ये सभी जो है टीचिंग पोस्ट की vacancy थी। इसके अलावा नॉन टीचिंग पोस्ट की भी vacancy आई हुई है। मेन वेबसाइट का लिंक आप लोगों को दे दिया जाएगा, जो भी कैंडिडेट नॉन टीचिंग पोस्ट के लिए अप्लाई करना चाहेंगे। आर्मी पब्लिक स्कूल शिलोंग से ये vacancy है। अब चलिए देख लेते हैं क्वालिफिकेशन। तो यहाँ पर पहले क्या होता था कि यहाँ पर सीएसबी स्कोर कार्ड जो है वो कंपलसरी था आर्मी पब्लिक स्कूल में टीचर बनने के लिए। जैसे केंद्रीय विद्यालय में अगर आप जाना चाहेंगे तो सीटेट क्वालिफाई होना आपका जरूरी है। इसी तरीके से आर्मी पब्लिक स्कूल में जाने के लिए एक स्कोर कार्ड होता है जिसे सीएसबी स्कोर कार्ड बुलाते हैं। ऑनलाइन स्क्रीनिंग test होता है जिसके बाद आपको स्कोर कार्ड मिलता है। बट अब जो है कंडीशन इन्होंने रखी है कि जिनके पास स्कोर कार्ड नहीं है, जिन्होंने test पास नहीं किया है, वो भी अप्लाई करेंगे, बस जो क्वालिफिकेशन मांगी गई है उसे आप पूरा करते हो। टीजीटी के लिए अगर आप अप्लाई करना चाहेंगे तो बैचलर डिग्री स्नातक आपके पास 50% अंकों के साथ में, सोशल साइंस के लिए कंडीशन रहती है कि हिस्ट्री या geography इनमें से एक सब्जेक्ट आपने जरूर पढ़ा हो स्नातक में, उसके साथ में इकोनॉमिक्स हो सकता है और पॉलिटिकल साइंस हो सकता है। स्नातक के साथ में बीएड होना चाहिए, सीटेट या फिर आपके राज्य का टेट भी जो है चलेगा, ठीक है। यानी अगर आपने central teacher eligibility test CTET clear नहीं किया है, अगर आपने आपके राज्य का टेट क्लियर किया है तो भी आप यहाँ अप्लाई कर सकते हैं। टीजीटी की जितनी भी पोस्ट हैं सभी के लिए जितनी भी vacancy आई है जिस भी सब्जेक्ट की 41,200 सैलरी आपको दी जाएगी। इसी तरीके से मैथमेटिक्स के लिए, इंग्लिश के लिए, हिंदी के लिए सैलरी जो है वो बिल्कुल सभी की समान है टीजीटी के लिए। संस्कृत के लिए नेक्स्ट कंप्यूटर के लिए जो है यहाँ पर कहा गया है बीसीए या ग्रेजुएशन कंप्यूटर साइंस में या फिर बीई या बीटेक कंप्यूटर साइंस या आईटी में। इसके अलावा ऐसे कैंडिडेट जिन्हें जिन्होंने ग्रेजुएशन किसी भी सब्जेक्ट से किया है, आर्ट्स, कॉमर्स, साइंस किसी से भी किया है, बस आपके पास जो है ए लेवल कोर्स का जो है डॉइक, आपके पास जो है वो डिप्लोमा होना ज़रूरी है। इन्होंने कंप्यूटर के लिए बीएड वाले भी जो है बीएड भी मांगा है और सीटेट भी जो है कहा है, ठीक है, सैलरी वही समान है। फ़िज़िकल एजुकेशन टीचर के लिए स्नातक और साथ में बीपीएड कोर्स। काउंसलर के लिए यहाँ पर ग्रेजुएशन psychology से, उसके साथ में सर्टिफिकेट या डिप्लोमा काउंसलिंग में और minimum experience of three year as counsellor. Counsellor की पोस्ट के लिए आपने कहीं भी अप्लाई किया हो, तीन साल का जो है अनुभव यहाँ पर मांगा गया है केवल यहाँ काउंसलर के लिए। उसके बाद म्यूज़िक टीचर के लिए सैलरी वही है। अब देख लेते हैं प्राइमरी टीचर्स की सैलरी और क्वालिफिकेशन। क्वालिफिकेशन यहाँ ट्वेल्थ नहीं बल्कि स्नातक, बैचलर डिग्री, ग्रेजुएशन आपका होना चाहिए 50 परसेंट मार्क्स के साथ में। उसके बाद प्राइमरी लेवल का जो है डिप्लोमा डिग्री जो भी आपके पास है वो आपने किया हो। अगर आपने बीएड किया है तो आपके पास आपको जो है छह माह का ब्रिज कोर्स करना होगा, ठीक है। नेक्स्ट पीआरटी के लिए अगर आप अप्लाई करेंगे सीटेट paper वन क्वालिफाई होना चाहिए। पीआरटी के लिए सैलरी थोड़ी सी कम है, टीजीटी से फोर्टी थाउज़ेंड है। नेक्स्ट फ़िज़िकल एजुकेशन टीचर की जो vacancy है पीआरटी के लिए फोर्टी थाउज़ेंड यहाँ पर सैलरी है। आर्ट एंड क्राफ्ट के लिए भी फोर्टी थाउज़ेंड है। पीआरटी कंप्यूटर साइंस के लिए फोर्टी थाउज़ेंड है। स्पेशल एजुकेटर के लिए भी जो है फोर्टी थाउज़ेंड है। नर्सिंग असिस्टेंट की आप देखें ट्वेल्थ के साथ में डिप्लोमा होना चाहिए नर्सिंग में, और साथ में जो है नर्सिंग का आपने पाँच साल का अनुभव किया हो, अनुभव आपके पास होना चाहिए पाँच साल का। काउंसलर के लिए जो है अनुभव चाहिए और नर्सिंग असिस्टेंट के लिए अनुभव चाहिए। सैलरी जो है यहाँ पर 17,900 अप्रोक्स, ठीक है, लगभग जो है वो 17,900 आपकी सैलरी यहाँ पर रहेगी। कंप्यूटर लैब टेक्नीशियन के लिए ट्वेल्थ के साथ में एक साल का डिप्लोमा कंप्यूटर साइंस में और आपको जो है नॉलेज होनी चाहिए हार्डवेयर की, नेटवर्किंग की, कंप्यूटर में। सैलरी जो है यहाँ पर नर्सिंग असिस्टेंट और कंप्यूटर लैब टेक्नीशियन की समान है 17,900 अप्रोक्स, यानी इससे अधिक भी जो है हो सकती है। अब देख लेते हैं एज क्राइटेरिया। एज जो है यहाँ पर 40 साल, जिनके पास कोई अनुभव नहीं है, कहीं पर भी नहीं पढ़ा है, पहली बार जो है यहाँ पर जाना चाहते हैं तो 40 साल, और जिनके पास अनुभव है पाँच साल से अधिक का, 57 ईयर जो है यहाँ पर एज रहने वाली है। एप्लीकेशन फॉर्म जो है आप लोगों को स्कूल ऑफ़िस में भी मिल जाएगा और आप लोगों को स्कूल की मेन वेबसाइट जिसका लिंक आप लोगों को दे दिया जाएगा। अगर आप यहाँ पर जो है स्क्रीनशॉट लेना चाहें तो ये भी ले सकते हैं, A P S Shillong dot in, ठीक है। तो एप्लीकेशन फॉर्म आप लोगों को स्कूल की मेन वेबसाइट पर भी मिल जाएगा और स्कूल में ऑफिस में भी जाकर आप ले सकते हैं। last date क्या रहेगी? तो 24 फरवरी 2024 रहेगी last date, ये आपको ध्यान में रखनी है। अगर कोई भी कैंडिडेट अप्लाई करना चाहता है तो 24 फरवरी 2024 इसकी last date रहेगी। फीस भी जो है ज़्यादा नहीं लगती है, यहाँ पर मात्र जो है वो सौ रुपये फीस आपकी डिमांड ड्राफ्ट आपको बनाना होगा स्कूल के नाम का, ARMY PUBLIC SCHOOL शिलोंग। आप बैंक में चले जाएंगे, पोस्ट ऑफिस चले जाएंगे तो वहां पर आप लोगों को सौ रुपये का डिमांड ड्राफ्ट स्कूल के नाम का बना दिया जाएगा, बहुत ही आसान तरीके से। नेक्स्ट देख लेते हैं यहाँ पर date and time of interview. Exam नहीं है, इंटरव्यू का जो date और टाइम होगा तो वो आप लोगों को बता दिया जाएगा, इन्फॉर्म कर दिया जाएगा। एप्लीकेशन फॉर्म में अपना मोबाइल नंबर, टेलीफोन जो नंबर है, ईमेल एड्रेस जो है, सभी बिल्कुल सही से आप लोग लिखेंगे। तो ये सारी चीजें जो कि आप लोगों को क्लियरली बता दी गई हैं। अब चलिए मेन वेबसाइट मैं आप लोगों को बता देती हूँ। ये स्कूल की मेन वेबसाइट है, ARMY PUBLIC SCHOOL शिलोंग। तो यहाँ टीचिंग और नॉन टीचिंग स्टाफ की vacancy आप देख सकते हैं, advertisement for teaching and non teaching post LSB 2024। तो एप्लीकेशन अगर आप करेंगे, आप एप्लीकेशन फॉर्म आपको यहाँ मिलेगा, एप्लीकेशन फॉर टीचिंग स्टाफ अलग से है, application for non teaching staff अलग से है। तो LINK आप लोगों को शेयर कर दिया जाएगा ताकि आराम से आप लोग अप्लाई कर सकें। Thank you.